Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आज आपको वीडियो के अंदर पता लगने वाला है कि मार्केट में कल क्या होने वाला है, क्या हो सकता है। तो वीडियो को पूरा देखना, अच्छे से समझना, सीखना, क्योंकि काफ़ी कुछ जो है हमारे पास इंटरेस्टिंग है कि भाई कल क्या होगा किसी को नहीं पता, लेकिन क्या पता वीडियो में कुछ आप लोगों को भी आइडिया मिल जाए। देखते हैं वीडियो, चलते हैं।
bank nifty के पाँच मिनट का चार्ट मैंने ओपन किया हुआ है। हमें यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि मार्केट जो है वो एक वेज पैटर्न फॉलो कर रहा है, जिसका ब्रेकआउट भी आ चुका है और ये इसके लेवल के पास भी है। हमें यहाँ पे जो है, मैं एक बार इस लेवल को अच्छे से ड्रॉ करके दिखा देती हूँ। तो हमारे पास ये हो गया कि हाँ, इसने ब्रेकआउट दिया है और अगर ये वाला जो है मूव आती है तो हमारे पास जो ऊपर की पिंक लाइन है वहाँ तक ही एक अच्छी मूव देखने को मिल सकती है। और अगर और देखते हैं क्या होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मार्केट जो है वो क्लोज हो गया है, लेकिन मार्केट जो है वो आज टोटल एक रेंज में था। ये आप रेंज आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी जो है यहाँ पे इसने एक रेंज बनाई हुई है। ये जो ब्लू लाइन है उसे हम थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देंगे। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान दें तो मार्केट ने जो है इसी ट्रेंड लाइन पे से आज बार बार सपोर्ट लिया है। ऐसा नहीं है कि एक बार ही लिया है, काफ़ी बार सेम इसी ट्रेंड लाइन पे से इसने जो है सपोर्ट लिया है। लगभग इसने जो है, मैं आप लोगों को पॉइंट्स बताऊँ कि कितने पॉइंट्स की मूव दी है इसने, तो आज के दिन जो है लगभग इसने हमें 222 पॉइंट्स की लगा मूव दी है। बेसिकली साइडवेज था तो कुछ खास हमें इसमें ट्रेड नहीं देखने को मिली। तो अब बात कर लेते हैं कि कल क्या हो सकता है। कल क्या हो सकता है कि मार्केट जो है वो हमारे अगर ऊपर जाता है, मैं आपको वन डे टाइम फ्रेम पे दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो तीन रेड कैंडल के बाद एक ग्रीन कैंडल बन चुकी है। अभी जो है मार्केट फिर से यहाँ पे हमें ऊपर जाता हुआ या तो दिख सकता है। तो अभी जो है मैं आप लोगों को टाइम फ्रेम चेंज करके दिखा देती हूँ कि कौन से टाइम फ्रेम पे जो है और हमें अच्छी यहाँ पे मूव्स देखने को मिल सकती हैं। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर पाँच मिनट नहीं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में लगाऊँ तो हमें यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है। हमें यहाँ पे जो हमने ट्रेंड लाइन बनाई थी वो आप देख ही सकते हैं, वो तो है ही। ऊपर से यहाँ पे जो है एक और ट्रेंड लाइन है जो कि ये वाला वेज पैटर्न टाइप का एक हमें जो है यहाँ पे पैटर्न देखने को मिल रहा है, जिसका ब्रेकआउट आ चुका है। तो ब्रेकआउट आ चुका है तो हो सकता है कल मार्केट गैप अप ओपन हो। तो अगर ये गैप अप ओपन होता है तो इसके लिए हमारा फर्स्ट टारगेट जो है वो क्या होगा और सेकंड टारगेट क्या होगा वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। उससे पहले अगर आप देखें तो वेज पैटर्न का ब्रेकआउट आया था, फिर से मार्केट वेज पैटर्न में ही हो गया। तो हमारा पहला टारगेट जो है वो पहली पिंक लाइन हो जाएगी और सेकंड टारगेट जो है वो हमारा यहाँ पे सेकंड जो पिंक लाइन है वो हो जाएगी। और ये वाला जो लेवल है ये एक अच्छा लेवल है जहाँ से मार्केट ने पहले भी रुका है, तो ये ब्रेक होते ही ये हमारे टारगेट्स हो जाएंगे, क्योंकि वेज पैटर्न का ब्रेकआउट भी होगा जहाँ से मार्केट ने सपोर्ट रेजिस्टेंस एक लेवल है वो उसका ब्रेकआउट भी होगा। और अगर मार्केट नीचे आता है तो नीचे की साइड भी हमें जो है इसमें एक ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है, जिसको भी अगर ये रीटेस्ट करके ब्रेक करता है तो हम जो है हमारे यहाँ पे ट्रेड डाउन साइड की ले सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे जो है हमें यहाँ पे प्राइस एक्शन बेस के ऊपर ही बाइंग साइड और सेलिंग साइड दोनों साइड ही जो है हमें ट्रेड्स देखने को मिल रही है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा अच्छे से कि अगर हमें कॉल लेनी है तो कैसे लेनी है, पुट लेनी है तो कैसे लेनी है। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट्स करना। Thank you friends.